दुबई, दुनिया की सबसे खुबसूरत सिटीज में से एक है और दुबई जाना तो हर किसी का खुब होता है दुबई के बारे में आप लोग ये तो जानते ही होंगे कि ये शहर अपनी लाइफस्टाइल के लिए और बड़ी बड़ी बिलिक्स के लिए पूरी दुनिया में मुशूर है यहां के नॉर्मल लोग भी बहुत लगजीरियस लाइफस्टाइल जीते हैं जैसे की महंगी महंगी कारे रखना और महंगी महंगी यॉर्ट्स लेना और ऐसे में अगर बात यहां के प्रिंस की हो रही होगी तो आप सोच ही सकते हैं कि एक प्रिंस की लाइफ कैसी होगी खांदान के आगे टीवी के मशूर कलाकार भी बहुत छोटे लगते हैं उसकी सिरफ एक ही वज़ा है और वो है पैसा दोस्तो आज आप इस वीडियो में जानेंगे कि दुबई के शाही खांदान के पास कितना पैसा है और हर वक्त पैसा पानी की तरह बाहने के बावजूद भी इस खांदान के पास पैसा कतम क्यों नहीं होता जिसको देखकर आपकी आखे भी खुली की खुली रह जाएंगी तो दोस्तो इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा दुबई के प्रिंस का पूरा नाम शेख हमदान बिन मुहमद बिन राशिद अलमक्तूम है जो की इंटरनेट पे बहुत ज़ादा ही फेमस है और इनको पूरी दुनिया इनके इंस्टाग्राम के नाम फज़ा से जानती है शेक हमदान, शेक राशिद बिन सेयद अलमक्तूम के दूसरे बेटे हैं जो की दुबाई के किंग है और साथ ये UAE के वाइस पेसिडेंट भी है अगर आपने भी कभी इनको इंस्टाग्राम पे देखा होगा तो आपको भी पता होगा कि ये कितनी लक्जीरिस लाइफ जीते हैं इनकी लक्जीरिस लाइफ सैल को आगे इस वीडियो में देख के आप लोग भी यही कहोगे कि वाह लाइफ हो तो ऐसी ऐसा माना जाता है कि दूबई की रोयल फैमली की नेट वर्थ 18 बिलियन डॉलर है यानि कि एक लाग चालिस हजार करोड रुपे से भी ज्यादा 2018 की एक रिपोर्ट के मताबिक इनकी नेट वर्थ 20 बिलियन डॉलर से भी ज्यादा बताई गई लेकिन दोस्तों सच बात तो ये है कि किसी को भी इनकी नेट वर्थ के बारे में पता नहीं है क्योंकि ये अपनी नेट वर्थ किसी के साथ भी शेयर नहीं करते हैं इसलिए आपको कभी भी अमीरों की लिस्ट में या किसी मैगजिन में इनका नाम नहीं दिखेगा फज़ा के इंस्साग्राम अकाउंट पर 14 मिलियन से भी ज्यादा फॉलोवर्स हैं और इनका इंस्साग्राम अकाउंट देखके आपको समझ में भी आ जाएगा कि ये जानवरों से कितना प्यार करते हैं और इनी जानवरों पर इन्होंने लाको करोड़ों रुपए खर्च किये हूए इन्होंने एक बार लगबग 20 करोड़ रुपए का सिरफ एक उन्ठ खरीड़ा था जो कि दुनिया का सबसे महंगा उड़ था इन्हें महिंगे महिंगे जानुरों को पालने का बहुत शोक है जिनकी कीमत इन्होंने करोड़ों रुपे दे रखी है जैसे की फैलकन्स यानि की बाज, और्सेज, बेबी डियर्स, लायन्स और चीटा इनकी अमीरियत इनके खरीदे गई यॉर्ट से लगा सकते हैं आप इनके पास बहुत सी महिंगी यॉर्ट्स हैं जिन में से एक यॉर्ट एक हजार करोड़ों रुपे गी है जिसको स्प्रेलडा भी कहा जाता है इस यॉर्ट पे वो एशो आराम और सुकून पाया जा सकता है जो शायद किसी बड़े से बड़े सेवन स्टार होटल पे भी मिलता हो इस अलिशान यॉर्ट पे 12 गैस रूम है और 24 क्रूमेंबर के लिए भी रूम है जो की सारा काम समालते हैं साफ सफाई से लेकर लजीज खाना बनाने तक ये यॉर्ट शेक हमदान सिर्फ 10 से 12 लोगों की पार्टी के लिए ही इस्तमाल करते हैं इनके पास एक और यॉर्ट है जो की 6000 क्रूम रूपे की है जो दुबई यॉर्ट के नाम से जानी जाती है इस यॉर्ट में 50 शाही मेमान एश्वाराम से रह सकते हैं और इसमें कई सारे नौकरों के कमरे भी हैं जो की पानी में तैरते हुए इस आलिशान जाहास की देखबाल करते हैं शेक हमदान के पास इसके साथ-साथ 22 उपरियाच और एक क्वार्टरल शेडो भी है ये तो बात हुई इनके समुद्रों में एश्वाराम की अब बात करें जमीन की तो यहाँ पर भी शेक हमदान खर्चा करने में किसी से पीचे नहीं है इनके पास धाई करोड की मर्सेडीज G63 AMG से लेकर चार करोड की मर्सेडीज AMG SLS तक कोई गाड़ी ऐसी नहीं है जो की दुबाई के शहजादे ने छोड़ी हो इनके कार कलेक्शन में इसके इलावा फरारी, लेंबोर्गे निवेननो, मेकलेरन पीवन, बुगाटी वेरोन और एसन मार्टिन जैसी कई महँगी गाड़िया मोज़ोद है दुबाई की इस रोयल फैमली के पास 1.500 से भी ज्यादे दुनिया की सबसे महँगी कार मोज़ोद है जैसे कि आप सब लोग जानते हो कि दुनिया को सिटी ओफ गोल्ड के नाम से भी जाना जाता है क्योंकि यहाँ पर लोगों को सोना रखने का शौक है यहाँ के लोग अपने घर में सोने का फरनीचर बनवाना पसंद करते हैं और दुबाई के कई शेक सोने की कार चलाना और सोने का मोबाईल लखना पसंद करते हैं अब बात करते हैं कि शेक अमदान गाडियों की अपग्रेट पे कितना पैसा खर्च करते हैं इनकी upgrade हम आम लगों की तरह seat cover change कराने जैसी नहीं होती इनकी upgrade का मतलब होता है कि गाड़ी के उपर 24 karat gold की coating करवाई जाए जो कि आप अपनी screen पे देख रही है एक छोटा सा छोटा हार भी 15 से 20 लाग रुपे का आता है जो की बहुत special तरीके से design किये होते है इन ATM की खास बात यह है कि इनमें आप अपना car डाल गए 24 karat तक कसो ना निकाल सकते है शेक मुहमद के पास एक दो नहीं बलकि 40 से भी ज्यादा planes है और ये भी कोई arm planes या कोई ऐसे वैसे normal planes नहीं है बलकि ये Boeing 787 Dreamliners है जिसकी कीमत 340 million dollar है यानि की 2700 करोड रुपे और इन सब planes को खरीदने के लिए इन्होंने 15 billion dollars कर्च करें है जैसे कि आप देखी सकते हो कि ये plane size में बहुत बड़े होते हैं जिसमें एक साथ 300 से 500 लोग बैठ सकते हैं अब आप लोग सोच रहे होंगे कि इतने planes इन्होंने क्यों खरीदे तो आपको बता दे कि इतने planes इन्होंने दूबाई की fleet business को बढ़ावा देने के लिए करीदे थे ताकि वहां से भी वो पैसा कमा सके शेक हमदान जादर अपने family plane में ही सफर करते हैं तो दोस्तों इनकी live share को लेकर आपका क्या ख्याल है आप अपनी राए नीचे comment box में ज़रूर शेयर करना है अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो और आपको आगे भी ऐसी मज़दर वीडियो देखनी हो तो प्लीज हमारे चैनल को subscribe करके notification bell को on कर ले ताकि हमारी वीडियो आते ही सबसे पहले आपको पता चल जाए Till then keep learning and keep growing Thank you